दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय CEO Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 23 नवंबर सन 2023। दोस्तों मसालों पे चाहे जीरा, धनिया, लाल मिर्च, काली मिर्च, छोटी बड़ी इलायची, हल्दी, इन सभी पर हमारे अपडेट आपको हमारे चैनल पे मिलते हैं। आज के शो में हम बड़े बात करेंगे ब्लैक कार्डेमन यानी बड़ी इलायची के ऊपर। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों आज जैसे आप, आपको लगातार अपडेट और विश्लेषण हमने दिए हैं। बड़ी इलायची की पहली फसल लगभग 50 से 60 परसेंट तक डैमेज हुई थी, खराब होने के समाचार थे और दूसरी फसल में भी कोई बड़ी अच्छी खबर नहीं है और वो भी फसल के अंदर नुकसान होने के समाचार मिल रहे हैं। दोस्तों मसालों के ऊपर छोटी व बड़ी इलायची पर हम लगातार अपडेट और विश्लेषण देते हैं। गौरतलब है कि बड़ी इलायची के लिए असम, सिक्किम एवं नेपाल आदि देशों पर हमें नज़र रखनी होती है। दोस्तों दिवाली के बाद बड़ी इलायची की दूसरी फसल की अराइवल होने की संभावना जताई जा रही थी और इसकी अराइवल अब शुरू हो चुकी है, लेकिन दूसरी फसल भी पहली फसल के मुका के, के समान कमज़ोर होने के समाचार मिल रहे हैं। चालू सीजन के दौरान मौसम की एडवर्सरीज के कारण बड़ी इलायची की फसल को व्यापक नुकसान होने की की संभावनाएं जताई थी और बड़ी इलायची की फसल के प्रमुख उत्पादक राज्यों में इस बार तापमान सामान्य से ऊंचा रहा। इसके साथ साथ फसल पर कीड़ों की भी मार पड़ी थी। यही वजह है कि इस बार बड़ी इलायची की पहली फसल को 50 से 60 प्रतिशत तक की हानि होने की आशंका थी और दूसरी फसल में भी तेज कमजोरी की अनुमान है। हाल में ही लेकिन बड़ी इलायची की बिकवाली कमज़ोर होने से थोक किराना बाजारों में बड़ी इलायची झुंडी हाल हाल में पिछले लगभग एक से डेढ़ महीने कुछ थोड़ी सी कमजोरी थी और भावों के अंदर गिरावट थी, लेकिन अब पिछले कुछ दिनों में इसमें 100 से 110 रुपए की तेज़ी के साथ में 1070 से 1090 रुपये प्रति किलोग्राम के भाव बताए जा रहे हैं। 16 नवंबर को अभी तक की अंतिम नीलामी में बड़ी इलायची की औसत नीलामी कीमतें तेज होकर 925 से 1250 रुपये प्रति किलोग्राम पहुंच जाने की सूचना मिली थी। भूटान और सिक्किम में भी फसल को हानि की खबरें आ रही हैं और माना जा रहा है कि घरेलू बाजार में बड़ी इलायची का की आवक का, का दबाव पड़ने से का, का जो जो माहौल है वो महीने के अंत तक रहेगा। और साथ साथ नेपाल में भी बड़ी इलायची का भारी मात्रा से हम लोग आयात करते हैं, यानी भारत नेपाल से का बड़ी इलायची का सबसे बड़ा आयातक देश माना जाता है।
नेपाल में भी आयातित बड़ी बड़ी इलायची का आयात अब बढ़ते में बढ़कर नौ सौ पचास रुपये प्रति किलोग्राम या उसके ऊपर के स्तर बन सकता है। गौरतलब है कि साल 2023-24 के आरंभिक पाँच महीनों में यानी अप्रैल से अगस्त में देश में कुल उनतीस दशमलव एक आठ करोड़ एक आठ करोड़ रुपए कीमत की तीन सौ पचानवे दशमलव तीन आठ टन बड़ी इलायची का निर्यात हुआ है। एक वर्ष पूर्व समान अवधि में छः सौ अट्ठानवे दशमलव आठ एक लाख छः सौ अट्ठानवे दशमलव आठ एक टन मात्रा में निर्यात हुआ था और पचपन दशमलव पाँच एक करोड़ की आय हुई थी। आगामी दिनों में यदि बड़ी इलायची के मांग बढ़ती है तो इसके अंदर तेजी की संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता। दोस्तों, छोटी इलायची, बड़ी इलायची के अतिरिक्त हल्दी, अजवाइन, मेथी, इन सभी की विशेष रिपोर्ट के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, याद कीजिएगा, जीरे एवं धनिये में हमारा अग्रिम अनुमान सत्य साबित हुआ था। साथ साथ सौंफ, बड़ी इलायची, छोटी इलायची के और ड्राई फ्रूट्स में काजू, किशमिश, बादाम, इन पे भी हमारे अनुमान सही साबित हुए हैं। दोस्तों, हमारे चैनल पे बने रहने के लिए आपको इसका इसको सब्सक्राइब करना आवश्यक होगा। साथ साथ यदि आप Facebook पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो अवश्य कीजिए। All the very best, good luck, happy trading.